ब्रिटेन से संचालित मीडिया संस्थान बीबीसी के दफ्तरों पर इनकम टैक्स की रेड पड़ी है और इसकी वजह बताई जा रही है टैक्स की गड़बड़ी जो इंटरनेशनल लेवल पर हुई है। बीबीसी पर हुए इस एक्शन की वजह से विपक्ष और खास तौर से कांग्रेस नाराज है और इतनी नाराज है कि कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने तो बीजेपी सरकार पर हमला बोलते हुए कह दिया है कि विनाश काले विपरीत बुद्धि।
यहाँ हम जेपीसी की मांग कर रहे हैं अडानी के मामले में और वहां सरकार बीबीसी के पीछे पड़ी हुई है। विनाश काले विपरीत बुद्धि।
वहीं बीजेपी प्रवक्ता गौरव भाटिया ने बीबीसी को दुनिया का सबसे भ्रष्ट और बकवास कॉरपोरेशन करार दिया है।
ये कहना आज गलत नहीं होगा, बीबीसी पूरे विश्व की सबसे भ्रष्ट बकवास कॉरपोरेशन हो गई है। और दुख की बात यह है कि बीबीसी का प्रोपेगेंडा और कांग्रेस का एजेंडा एक साथ मेल खाता है।
लेकिन यह पहला मौका नहीं है जब बीबीसी को लेकर विवाद हुआ है। इंदिरा गांधी के जमाने में तो बीबीसी को लेकर इतना विवाद हुआ था कि भारत में बीबीसी को दो साल के लिए बैन कर दिया गया था। नमस्कार, मैं हूं अविनाश और आप देख रहे हैं Uncut. अभी बीबीसी पर इनकम टैक्स की जो रेड पड़ी है उसके पीछे वजह बताई जा रही है टैक्स की गड़बड़ी। लेकिन कांग्रेस ने इसे बीबीसी की हालिया documentary India the Modi question से जोड़ दिया है, जो गुजरात में साल 2002 में हुए दंगों पर आधारित थी और जिसमें गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री और फिलवक्त देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर गंभीर सवाल उठाए गए थे। हालांकि लंदन में प्रसारित इस डॉक्यूमेंट्री को भारत में बैन कर दिया गया था, जिस पर कांग्रेस ने खूब सवाल उठाए थे।
अगर बीबीसी का जहां ये डॉक्यूमेंट्री बनी उसका मुख्यालय हिंदुस्तान में कहीं होता तो ईडी, मान लो ईडी बिजी है तो सीबीआई, सीबीआई बिजी है तो इनकम टैक्स, इनकम टैक्स busy है तो एसएफआईओ, एसएफआईओ बिजी है तो डीआरआई, डीआरआई बिजी है तो लोकल पुलिस, लोकल पुलिस भी मान लो बिजी है तो ट्रोल आर्मी। पर अनफॉर्चुनेटली फॉर मोदी गवर्नमेंट आंखें बंद करने से सच्चाई नहीं छुप सकती।
लेकिन ये कांग्रेस और उसके ही प्रधानमंत्री का कार्यकाल था जिसमें डॉक्यूमेंट्री बैन तो छोड़िए, पूरी पूरी बीबीसी को ही दो साल के लिए बैन कर दिया गया था और दिल्ली स्थित उनके दफ्तर पर ताले लगा दिए गए थे। ये वाकया है साल 1970 का। तब बीबीसी ने भारत को लेकर दो डॉक्यूमेंट्री बनाई थी, एक थी कलकत्ता और दूसरी थी फैंटम इंडिया। इसे बनाया था फ्रांसीसी डायरेक्टर लुइस मेले ने और इसका प्रसारण ब्रिटिश टेलीविजन पर ही हुआ था। लेकिन तब ब्रिटेन में रहने वाले भारतीयों ने इन दोनों डॉक्यूमेंट्री पर गंभीर आपत्ति जताई थी, क्योंकि इसमें भारत की नकारात्मक छवि पेश की गई थी। हंगामा मचा तो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के नेतृत्व वाली भारत सरकार ने 29 अगस्त 1970 को बीबीसी को बैन करने का फैसला किया। भारत में बीबीसी के पत्रकार मार्क टली और रोबी रॉनसन को कहा गया कि वो 15 दिनों के अंदर दफ्तर को बंद कर दें और इस तरह से भारत में पहली बार बीबीसी पर एक्शन हुआ और उसे भारत में बैन कर दिया गया।
1971 के आखिरी महीनों में जब भारत पाकिस्तान की जंग चल रही थी तो बीबीसी की सेवाओं को फिर से बहाल कर दिया गया। लेकिन बीबीसी बैन का दूसरा मौका तब आया जब इंदिरा गांधी ने 25 जून 1975 की रात को पूरे देश में आपातकाल लगा दिया। तब कांग्रेस के 41 सांसदों ने पत्र लिखकर प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी से बीबीसी पर बैन लगाने की मांग की थी, क्योंकि बीबीसी देश ही नहीं बल्कि दुनिया में भी भारत की नकारात्मक छवि पेश कर रहा था। तब बीबीसी पर बैन तो नहीं लगा, लेकिन बीबीसी ने खुद ही अपने पत्रकार मार्क टली को दिल्ली से वापस लंदन बुला लिया। और अभी बीबीसी पर छापे के बाद कांग्रेस नेता जयराम रमेश की ओर से जो कहा गया है कि विनाश काले विपरीत बुद्धि, ठीक यही बात emergency लगने के ठीक बाद जयप्रकाश नारायण यानी कि जेपी ने अपनी गिरफ्तारी पर कही थी और तब उन्होंने इंदिरा गांधी के लिए कहा था कि विनाश काले विपरीत बुद्धि। हालांकि बात बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री पर बैन की चली है तो द मोदी क्वेश्चन से पहले भी बीबीसी की तीन डॉक्यूमेंट्री पर भारत में बैन लग चुका है। दो डॉक्यूमेंट्री तो बताई ही, जिस पर इंदिरा सरकार ने न सिर्फ बैन लगाया बल्कि पूरे पूरे बीबीसी दफ्तर को ही बैन कर दिया। और तीसरी डॉक्यूमेंट्री निर्भया गैंगरेप से जुड़ी है, जिसका नाम था India's daughter. British film maker Leslee Udwin की बनाई इस फिल्म को 8 मई 2015 को वर्ल्ड वाइड प्रीमियर किया गया था और इसके बाद दिल्ली पुलिस ने केस दर्ज कर डॉक्यूमेंट्री को बैन कर दिया था। दिल्ली हाईकोर्ट ने भी इस बैन को सही ठहराया था। तो बीबीसी का भारतीय सरकारों के साथ टकराव का इतिहास पुराना है, जिस पर सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच सिर्फ राजनीति होती है। और अब भी जब बीबीसी पर आईटी रेड पड़ी है तो वही हो रहा है। आज के लिए शुक्रिया। आप देख रहे थे Uncut.